नमस्कार, BCN News के खास मुलाकात में मैं दिशाब सभी का स्वागत करती हूँ और आप मेरे बाचों में देख सकते हैं कि एक बहुत ही ब्यूटिफुल लड़की हमारे साथ या पर हमारे स्टूडियो में मौजूद है निए नम है Mitali Bahare जिने मोस्ट ब्यूटिफुल स्किन और मिस्सूपर मॉडल इस खिताब से नवाजा गया है सबसे पहले Mitali बहुत स्वागत है आपका और कही ना कही जो खिताब आपको जनने खिताब से नवाजा गया है वो अच्छली है फुल से फुल करते हो मतलब ऐसा लग रहा है कि सच में जो किताब दिये गए है वो सही हगदार को दिये है यौर अच्छल व्यूटिवल मान आवल मिताली यह जो कॉंपटिशन हुई थी लखनव में मैं चाहती हूँ आप दर्शकों को हमारे मताया सबारे में यह ड्रीव त्रोडक्शन हाउस शरत चौदरी के तरफ से यह कॉंपटिशन हुआ था मतलब सारे इंडिया से इंडिया सूपर मॉडल इंटरनाशनल 2021 जिसका नागपूर में भी ओडिशन हुआ था प्राइड होटेल में तो नागपूर से मेरा सेलेक्शन हुआ था तो नागपूर से मैं सिंगल लड़की वहाँ पर गई थी मतली जब आप इस कॉंपटिशन की स्टेज इस के थू जा रही थी तो लिक ऐसे बहुत मॉवमेंट्स अगे जह पर आपको फिल होगा है कि यार मैं यह कर पाऊंगी या नहीं तो ऐसा कोई मॉवमेंट्स जो आप हमारे दर्शकों के साथ चेर करना चाहते है तो जब वहां पर एंटर होई तो बहुत 70 गर्ल्स थी वहां सारे इंडिया से अलग अलग जगह से तो बहुत जादा तफ कॉंपटिशन लगा अच्छा बट उतना कॉंफिड़न्स था कि कुछ तो हो जाएगा अच्छा होगा आविताली क्या चाहता था किया अप्टिशन मॉडल उत्तर रही या फिर इसके पहले भी आप टेज्टेशन इए था जिसके टॉर्स था चाहता था ।ो मतलब पहली शुरुआ थी जो आगास वहा हुआ तो मतलब अच्छा वहां अंज्याम छोहा इन्जाम जोहा लिगा कि अविताले कही ना कही ये बोला जाता है कि यार मॉडलिंग इस नौट दॉफेक्ट करियर ऑप्शन बहुत बार लड़कों को बोला जाते है कि मॉडलिंग नहीं करो ठीक है इस सारी चीजों में भी आपने मॉडलिंग को चुना इसके पीछे कहानी जानना चाहते है अपसे चाइल्ड हुट से मेरा ड्रीम था मॉडलिंग और अक्टिंग में जब भी मैं टीवी देखती थी तो वह ही लगता था कि मैं भी कभी टीवी में दिखू तो वही चाइल्ड हुट से एक ड्रीम था तो इसलिए और फामिली का भी बहुत अच्छा सपोर्ट है सो इसलिए मैंने इसमें ट्राइ किया मिताली कहिते है कि यार जो बहुत ही ब्यूटिफुल लड़किया होती है उनका माच्स और साइंस कमजोर होता है या पर अक्याडमिक्स मतलब कमजोर होता है या यह आपके साथ भी था ऐसा कुछ स्टडी में थोड़ा खीक था कि थी मेरा ज्यादा इंट्रेस्ट इसमें था मिताली अपने भी बिताया है कि आपको अक्टिंग भी करना अच्छा लगता है तो क्या यह कैसे थी कि आपको फिल्मों में जाना बगर भी पसंद आएगा मेरा वही ड्रीम है इसी के थू मैं आक्टिंग में भी जाना थाती हूँ और मैंने शॉट फिल्म भी की हुई है पहले भी नाक्टिंग में जो जस्वन आइनॉक्स में रिलीज हुई थी अगर अगर आप अगर आप अमारे दर्चु को कुछ बताएं वो मॉला स्टेशन के उपर था जो लास्ट टाइम जो भी इशू चल रहते है उसके उपर तो उसका भी मैंने अडिशन दिया उसमें भी सिलेक्शन हुआ और वो वो मॉंबाई की डीरेक्टर थी ब्रिइष उन्होंने यह फिल्म कराई थी और जस्वन्ट में रिलीज ही ती करियना, इन यह भी भुग होगा कि फैमली की और सबड़ेहा है कुछ लोग कर गएक्षोरे मॉड नही नहीं कर लोग कर conservation कने लिए वच लेगा एंच mejorar कि लडिज अचैंप मेरँ जब ऐसे कर मोंग विल्कुल ड्रामा नहीं हुआ, वो जो थी इडिट्स वाला सीन था, फोटोग्राफी वाला वगरे, वैसा कुछ नहीं हुआ, अबा नहीं मानेगा ऐसा कुछ सीन था कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं, रिस्तेदार जो कुछ ना कुछ खुराफाती करते हैं, क्या लड़की को भेज़ोंगे, मॉडलिंग वगरे करांगे, तो ऐसा कुछ हुआ रिस्तेदारों की और रहता ही है, क्या करेगी, पढ़ाई नहीं, ये मॉडलिंग में क्या रखा है, वही करना है, मुझे, तो अगर हम आपके रोल मॉडल की बात करें, मिताली, तो रोल मॉडल आपका कौन है, कंगना रनौत, तो क्या कंगना से इंस्पार हो कि आपने हैर्श को भी वैसे ही कर्ली ताइश ये नाच्रिल है, तो ऐसा पहले से बच्पन से बाल कर्ली वगरे थ तो कईना कई उनकी तरफ लगाव, खिचाव, मैं हैसूस कि आपने है, मैं खुद में उसको देखती हूँ, तो बहुत बार रहता है कि जो मॉडल्स वगरा होती है, वो अपनी स्कीन को आठीक करने के लिए बहुत सारी ट्रीटमेंट्स वगरा करती है, तो कईना कई आपको मॉस्ट ब्यूटिफल स्कीन से नवाजा गया है, आपके इतनी प्यारी स्कीन का क्या राज है? किन के लिए तो कुछ नहीं, बस नाचरल ही है, नाचरल ही है, ऐसी कोई टिप जो आप हमारे दर्शकों को देना चाहोगे? बस क्लेंजिंग, टोनिंग और मॉस्चराइजर कि आप की स्कीन करें तो आपके स्कीन बहुत अची रही है, मिल्लब इतना कोस्मेटिक्स युजरा यूजरा नहीं है कुछ सिंपल चीज़े आपकी स्कीन को अच्छी रख सकती है, मिताली आच से यह भी जानना था कि यह जो आप मॉडलिंग करियर आपको चुनना है, तो क कुछ कंगistas, एक ही है, तोल जawy कंग Wandani नहीं कितने से यह हैं, मिल्लब कि नहीं है क्यों कि अपको आपको स्बस्ते यह हमारे सामने हैं ऱमकु अझ सिंटेकी बर्बाद हो गया, मिल्याओत्य। एक तनर से काम रहा खया और कई नगी आप अपक्टीड अरी को करने करनी है तो असके मैं इस के अपोज करना गाया तो को अग अज़ा दे दिजना भी दो घ्टीश पर लंगे मैं इस काम करना गाया मेरा फेवरेट अक्टर तो है रन्बीर उसके उपोजिट और सल्मान खाल अचा तो सल्मान खाल और रन्बीर साथ आपको काम करना है स्क्रीन शेयर करनी है करीना करीना करीन मैं आपसे यह भी जानना चाहते हूँ कि बहुत सारी ऐसी लड़किया होती है जिनको एक्शली मौड़िंग के इस करीयर में आना तो होता है बिट उन्हें पता नहीं होता है कि क्या करना चाहिए कि सरीके से वह पर चीज़े जाती है तो उस बारे में आप उड़कियो को क्या बताओगे आपको अगर मॉडलिंग करनी है अभी तो सारे प्रेटवर्म्स है यूट्यूब है जो भी है आप उसमें देख सकते हो और जैनुएन जो भी है उसका पूरा रीविउस देखिए जैसे मैंने ये पेजेंट किया ड्रीम्स प्रोडक्शन हाउस ये बहुत ही जैनुएन प्रोड़ीशन दिया था तो जो भी है आप सब कुछ देख के किजे क्योंकि ये इंडस्ट्री में बहुत सारा ऐसा कुछ होता है बहुत फ्रोड लोग होते है उनका कोई प्रोड़क्शन हाउस मही होता है बस अड़ीशन के नाम पर फीस बलेते है बड़ देखिए बड़ आप उच्छ दीजे बस वही न है कहिना कर जिए भी बॉला जाते है कि मौद्ल को कहीना के अच्छा कॉंफिड़न्स होना भी जरूरी है तो ये जितनी भी यह उतिया है उनको बे उनमें बही पॉंफिड़न्स होना इतना जरूरी है आपका स्क यह या एपका स्कें या है तो इस तरह के से या अपकी लखनाव में जो कॉम्पटिशन हुई थी, उसमें किस तरह के से जचिस के और से जजिग की गई थी और कैसे राउंड हुए थे इसके बारे में जानना चाहते या उपसे तो इंट्रोड्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट कि बहुत टेंशन होता है तो क्या feeling था ऐसा कोई मुमेंट जो आप शेयर करना चाहते हो हमारे दर्शेको के साथ बस लास्ट डे 40 गर्ल्स का था कि 40 गर्ल्स में टॉप 30 का जब नाम ले रहे थे तब बहुत जादा डल लग था कि आभी मैं ग्राइंड फिनाले से आउट जाओंगी ऑन दाट डे ग्राइंड फिनाले था तो सेवेंथ नंबर पे मेरा नाम आया तो मैं बहुत हाफी होगी काईनागे यहाँ पे थीम भी बहुत बार रखी जाती है तो कॉंसी थीम आपने फिनाले के लिए इस बारे में जाना चाहती है नहीं उस ताइम नहीं था बस रिजाइन अद्रस इस प्रोवाइड किये थे है वाई वाई बहुत बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट भी हुए कि लिए मॉडलिंग करियर की तू जा जा गोगी जहां पर आपको फिल हुआ कि यार मैं यह कर पाऊँगी या नहीं मुझे को फ़िए करते करही है तो ऐसा कोई मुवमेंट जो आपकी लाइफ में आ उसके बारे में ऐसे वाई मुझे पता था कि मैं कर लूँगी थीम पू तो आगे आपके future expectations क्या है आप आगे क्या करने वाली इसके बारे में दर्शे को दाइए इसके बाद मैं reality shows में try करने वाली हूँ रोडी और splits वाला तो उसका audition अभी होने वाला है आप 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 मिताली एक आखरी सवाल जो मेरा आप से ये है कि बहुत ऐसी लड़किया है जो इनको इसमें आना है पर उनको अभी तक किसी ने इस टॉपिक के लिए पर उनको लगता है कि कहीं अगर नहीं भी किया मॉडलिंग तो इसको कुछ और करियर ओप्शन सोच भी सकते ऐसी लड़क कि आपका जो भी ड्रीम है प्लीज आप उसी को फॉलो किजिए स्टडीज तो चलती रहती है बट साइड बाई साइड बाई साइड आपको अगर मॉडलिंग में इंट्रेस्ट है तो आप जरूर कीजिए मॉडलिंग इसमें भी बहुत अच्छा करियर है बन सकता है आपका बहुत अच्छा सेशन रहा से बात करकी और कहीना की सच में जरूरी है एक हर किसी को अपनी ड्रीम को फॉलो करना अगर आप कुछ ड्रीम देखते हैं इस तरहीं से मिताली नी देखा उन्हें मॉडलिंग करनी थी और कुछ और सोचा नहीं आप अपने लाइफ में अपनी आपको को मिलाने की साजी रज़ते है ऐसा ही कुछ है किसी चीज को मदब आपकी ड्रीम पर देखना पूरी कायना जिस तरह से मिताली को उनका मिल गया है उसी तरह आपको भी आपका करियर मिल ही जाएगा और आप उस चीज को अचीव करोगे फिलाल हमारी इस खास मुलाका झाल झाल झाल